नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर होंगे। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, GAUSSIAN PULSE के बारे में। इसको पल्स बोल दो, फंक्शन बोल दो, सिग्नल बोल दो, सबका मतलब क्या है, सेम है। तो इसको मैथमेटिकली हम कैसे लिखते हैं, x of t is equal to में exponential minus pi t square. अगर आप ध्यान से देखें तो हमें ये जो पल्स है, गॉसियन जो पल्स है, ये हमें इवन सिग्नल नज़र आ रहा है, ठीक है। तो क्या मैं कह सकता हूँ, ये हमारे पास क्या है, this is nothing but a even signal, क्योंकि इवन सिग्नल आपके पास कोई भी सिग्नल या कोई भी पल्स फंक्शन इवन तभी होता है जब आप उसका रिवर्सल लें तो वो आपके ओरिजिनल सिग्नल के बराबर आ जाए। तो इस केस में भी दोस्तों ऐसा होगा, जब आप इसका रिवर्सल लेंगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको सेम पल्स आपको मिल जाएगी। तो आपको पता है कि अगर आपके पास कोई भी इवन सिग्नल है, अगर आपके पास कोई भी इवन सिग्नल है तो उस केस में आप ये यूज़ कर सकते हैं माइनस इन्फिनिटी से लेके plus infinity, this is x of t into d t. आप इसको लिख सकते हैं twice, this is integration zero से लेके infinity, this is x of t into में आपके पास क्या रहेगा, डी टी रहेगा। बताइए पूरी क्लास में किसी भी स्टूडेंट को कोई भी डाउट यहाँ तक इतना क्लियर है? अब उसके बाद देखिए हमें एरिया निकालना है, तो एरिया इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है, एरिया, ठीक है। तो आप इसको, मैं इसको आई मान लेता हूँ यहाँ पे, तो I is equal to में हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है इंटीग्रेशन माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी, ये हो जाएगा हमारे पास एक्सपोनेंशियल माइनस में पाई टी स्क्वायर इंटू में क्या रहेगा, डी टी, सही है। अब जैसा कि आप सबको पता है कि ये हमारे पास क्या इवन फंक्शन है, ठीक है, GAUSSIAN PULSE हमारे पास क्या इवन फंक्शन है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं ट्वाइस इंटीग्रेशन, लिमिट्स हमारे पास कहां से कहां तक हो जाएगी, लिमिट्स हो जाएगी हमारे पास जीरो से लेके इन्फिनिटी तक। So this is nothing but exponential minus pi t square into में हमारे पास क्या रहेगा, डी टी रहेगा। क्लियर है। अब हमें क्या करना है, इसको फर्दर सोल्व करना है। तो बताओ फर्दर सोल्व आप कैसे करोगे, तो मैं यहाँ पे कुछ रफ वर्क कर लेता हूँ यहाँ पे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे पाई टी स्क्वायर को क्या पुट करेंगे, लैम्डा। तो यहाँ से टू पाई टी इंटू में डी टी, ये हमारे पास कितना आ जाएगा, डी लैम्डा। तो डी टी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, डी लैम्डा डिवाइड बाय में टू पाई स्मॉल टी, सही है। और अगर आप चाहें तो आप टी की वैल्यू को भी यहाँ पे पुट कर सकते हैं, यहाँ से निकालो टी की वैल्यू, तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, डी लैम्डा डिवाइड बाय में टू पाई, टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये स्क्वायर है तो ये डिवाइड में जाएगा और रूट आ जाएगा। So this is nothing but root lambda by में पाई, सही है। और लिमिट्स ऑफ जो इंटीग्रेशन होंगी वो भी हमारे पास सेम रहेंगी, क्यों, क्योंकि जब आप टी को जीरो पुट करोगे तो आपके पास लैम्डा क्या आएगा, जीरो आएगा। टी को इन्फिनिटी पुट करोगे तो लैम्डा आपके पास क्या आएगा, इन्फिनिटी। तो यहाँ पे जो लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन है इनमें कोई भी बदलाव नहीं होगा। समझ पा रहे मेरी बात? तो देखिए This is equal to में ये आपके पास क्या रहेगा, ट्वाइस इंटीग्रेशन जीरो से लेके इन्फिनिटी ई की power minus pi t square को मैंने क्या माना है, लैम्डा, ठीक है। और डी टी की जगह पे हम क्या पुट करेंगे, डी टी की जगह पे हम पुट करेंगे डी लैम्डा डिवाइड बाय में this is two pi under root, ये हमारे पास कितना हो जाएगा, लैम्डा डिवाइड बाय में पाई। बताइए पूरी क्लास को कोई डाउट? तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस टू को, ये जो हमारे पास टू है, इस टू को हम इस टू के साथ क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। यहाँ पे पाई है और ये डिवाइड में रूट पाई है, तो आपके पास क्या बचेगा, रूट पाई, और उसको मैं पूरे को बाहर ले लेता हूँ। तो दोस्तों ये आपके पास कितना आ जाएगा, वन डिवाइड बाय में this is root pi integration zero से लेके इन्फिनिटी। अब बताओ क्या बचेगा आपके पास, ए की पावर माइनस लैम्डा, ठीक है, और नीचे रूट लैम्डा है तो ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा, ए की power minus one by two into में क्या रहेगा, डी लैम्डा। तो हमारे पास आई की वैल्यू ये आ गई। अब हमें क्या करना है, हमें इसको फर्दर सोल्व करना है। तो अगर दोस्तों आपने मैथमेटिक्स में ध्यान दिया हो तो मैथमेटिक्स में हमारे पास एक गामा फंक्शन होता है। क्या होता है, गामा फंक्शन। तो गामा फंक्शन क्या कहता है, गामा फंक्शन कहता है कि अगर <clears throat> आप इसकी वैल्यू निकालना चाहें, ये होता है आपके पास गामा फंक्शन, तो इसको आप कैसे लिखते हैं, इसको आप लिखते हैं जीरो से लेके इन्फिनिटी, और ये आपके पास क्या होता है, ई की पावर माइनस में एक्स, और एक्स की पावर आपके पास क्या होता है, this is n minus one into में क्या होता है, डी एक्स। इसको हम दोस्तों क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं गामा फंक्शन। बस कंपेयर कर लो। अब ये ई की पावर माइनस हाफ है, सॉरी ये मैंने यहाँ पे एक मिस्टेक कर दी, एक्चुअली में ये लैम्डा आएगा ना ये, तो ये हमारे पास लैम्डा है, ये लैम्डा की पावर हमारे पास माइनस हाफ है। तो मुझे एक बात का जवाब दो, हमें सिग्नल को इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है एन माइनस वन, तो बताओ इस इंटीग्रल को मैं कैसे लिखूंगा, इस इंटीग्रल को मैं रीअरेंज करने के बाद लिख सकता हूँ this is nothing but one divide by में रूट पाई इंटीग्रेशन जीरो से लेके infinity this is exponential minus lambda. तो माइनस हाफ, तो आपको पता है अगर मैं प्लस हाफ में से वन को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, माइनस हाफ। तो कहने का मतलब ये कि ये हो जाएगा अगर मैं वन बाय टू में से वन सब्ट्रैक्ट कर दूं, ठीक है, तो मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे माइनस हाफ मिल जाएगा। सही है, ये दोनों बिल्कुल सेम है, ये दोनों बिल्कुल सेम है। तो मैंने इस फॉर्म में क्यों लिखा, मैंने इस फॉर्म में इसलिए लिखा ताकि वो गामा फंक्शन से मैं रिलेट कर सकूं। तो बताओ यहाँ पे जब आप रिलेट करोगे एन की वैल्यू आपके पास कितनी आ रही है, वन बाय टू, तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा, this is one by two. और आपको पता होना चाहिए गामा ऑफ वन बाय टू इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी होती है, रूट पाई होती है। कितनी होती है, रूट पाई। अब ये प्रॉपर्टीज़ हैं, वैसे ये जो टॉपिक है ना ये मैथमेटिक्स का टॉपिक है, तो वहाँ से उठा के इसको सिग्नल में भी हम यूज़ करते हैं और सिग्नल से उठा के हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, कम्युनिकेशन में। तो ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है ये पूरा का पूरा, ठीक है। तो आपको मैं कहोगे तो जब कम्युनिकेशन सिस्टम पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे मैं इसको डिटेल में डिस्कस कराता हूँ इन सारी प्रॉपर्टीज़ को, तो कम्युनिकेशन सिस्टम में हम इसको कवर अप कर लेंगे। तो यहाँ पे रिप्लेस कर दीजिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम इसको सॉल्व करेंगे Now when I solve this, इसको जब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व करने के बाद ये अपने पास रूट पाई आ जाएगा। तो आपके पास ये कितना हो गया, I is equal to में this is nothing but one by में रूट पाई इंटू में कितना हो गया, रूट पाई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो रूट पाई है आपके पास, this root pi is cancel out with this root pi, तो फाइनली आपके पास ये जो इंटीग्रल है कैपिटल I, ये आपके पास कितना आ गया, वन, सही है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो एरिया है, एरिया है वो हमारे पास कितना आ गया, वन। तो अगर दोस्तों मान लो आपको कहीं पर ये मिल जाए, अगर आपको कहीं पर ये मिल जाए माइनस इन्फिनिटी से plus infinity exponential minus pi t square into में डी टी, तो बताओ इसका रिजल्ट हमारे पास क्या रहेगा, वन रहेगा। तो ये दोस्तों आपको यहाँ पे याद रखना है कि जो गॉसियन हमारे पास पल्स होती है, इसका जो एरिया होता है वो हमारे पास क्या होता है, वन होता है, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये जो मैंने आपको GAUSSIAN PULSE पढ़ाई है ये आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आई होगी। Now let us take one question. अब हम यहाँ पे एक क्वेश्चन लेते हैं जो कि आपके एग्जाम में ऑलरेडी पूछा हुआ है। तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आपके पास ये इंटीग्रेशन माइनस इन्फिनिटी से लेके plus infinity exponential minus four t square into में डी टी। आपको इस इंटीग्रल को क्या करना है, सोल्व करना है। अभी रिसेंटली मैंने आपको क्या पढ़ाया, अभी रिसेंटली मैंने आपको पढ़ाया गॉसियन नॉर्मलाइज पल्स। तो मुझे बताइए Gaussian normalise pulse means integration minus infinity से plus infinity exponential minus pi t square into में डी टी, ये जो हमारे पास रिजल्ट था ये किसके इक्वल था, हमारे पास वन के इक्वल था। और आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जो इंटीग्रेशन होता है बेसिकली में इंटीग्रेशन किसको रिप्रेजेंट करता है, ये जो इंटीग्रेशन है ये इंटीग्रेशन बेसिकली रिप्रेजेंट करता है किसको, एरिया को, किसको, एरिया को। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे स्केलिंग प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। तो आपको पता है अगर हमारे पास कोई सिग्नल है एक्स ऑफ टी, ठीक है, और इस सिग्नल का जो एरिया है हमारे पास वो हमारे पास कितना है, वन है। तो अगर हम इसको स्केल करें तो आप मुझे बताइए एक्स ऑफ अल्फा टी, ये हम आपको प्रीवियस क्लासेस में भी प्रूफ करा चुके हैं। तो इसका जो एरिया होगा वो हमारे पास क्या होगा, वन बाई अल्फा होगा। क्या होगा, वन बाई अल्फा हमारे पास होगा। बस इसी को हमें क्या करना है, यूज करना है। तो देखो रीअरेंज करेंगे हम यहाँ पे। अब हमें क्या पता है, हमें पता है कि भाई ई की power minus pi t square, इस सिग्नल का जो एरिया है वो किसके इक्वल है, इस सिग्नल का जो एरिया है वो हमारे पास वन के इक्वल है। अब हमारे पास है ई की power minus four t square, इसको हमें रीअरेंज करना है। तो मुझे बताओ क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो मुझे यहाँ पे पाई चाहिए। तो पाई यहाँ पे कैसे आ सकता है, पाई यहाँ पे तभी आ सकता है जब आप क्या करें, पाई से मल्टीप्लाई कर दें, पाई से डिवाइड कर दें। तो इसको क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ए की पावर माइनस में फोर, यहाँ पे पाई, ठीक है, ये आपके पास टी स्क्वायर और डिवाइड में आपके पास कितना आ गया, पाई। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, पाई से मल्टीप्लाई किया, पाई से क्या किया, डिवाइड किया, ठीक है। तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं ई की power minus pi, minus pi, ठीक है। तो आपके पास क्या बचेगा, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, देखो ये हो जाएगा हमारे पास टू डिवाइड बाय में रूट पाई, ठीक है, इंटू में स्मॉल टी, इसका हमारे पास क्या होगा, होल स्क्वायर। तो मैंने क्या किया, मैंने अपने इस सिग्नल को इसकी फॉर्म में क्या कर लिया, कन्वर्ट कर लिया। अब हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, आसानी से सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए, तो अगर हम यहाँ पे इसको लिखना चाहें तो हम इसको लिख सकते हैं इंटीग्रेशन माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। अब इसको मैंने माइनस फोर टी को रीअरेंज करके मैंने इस तरह से लिख दिया यहाँ पे। तो ये हो गया है ई की power minus pi, this is nothing but two divided by में root pi, this is small t, इसका क्या है होल स्क्वायर इंटू में डी टी, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको यूज करने वाले हैं स्केलिंग प्रॉपर्टी को। तो आपको पता है कि अगर हमारे पास एक्स ऑफ टी, इसको मैं एक्स ऑफ टी मान लेता हूँ, इसको मैं क्या मान लेता हूँ, एक्स ऑफ टी। तो मुझे बताओ अगर हमारे पास एक्स ऑफ टी कोई सिग्नल है जो कि हमारे पास ये पल्स है, GAUSSIAN PULSE, तो बताओ GAUSSIAN PULSE का हमारे पास जो एरिया है वो हमारे पास कितना है, वन है। तो बताओ यहाँ पे जो स्केलिंग फैक्टर है हमारे पास अल्फा, ठीक है, एक्स ऑफ अल्फा टी, तो इसका जो एरिया होगा वो कितना होगा हमारे पास, वन बाई में हमारे पास अल्फा होगा। तो पुट कर दीजिए, अल्फा की वैल्यू कितनी है, टू डिवाइड बाय में root pi, so this is nothing but one divide by में this is two divide by में रूट पाई। तो रूट पाई ऊपर चला जाएगा तो हमारे पास जो आंसर है वो हमारे पास कितना आ जाएगा, this is root pi divide by में टू, ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। So this is our answer. तो आई होप दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में आपसे पूछा जा चुका है, तो ये क्वेश्चन आपको काफ़ी ईजी समझ में आया होगा, ठीक है। तो अगर आपको फिर भी कोई भी डाउट है GAUSSIAN PULSE में तो मैं कम्युनिकेशन में तो उसको डिस्कस करने वाला ही हूँ। रैंडम वेरिएबल जब हम आपको पढ़ाते हैं तो उस समय पे भी GAUSSIAN PULSE के काफ़ी सारे क्वेश्चंस मैं आपको कराता हूँ। तो ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ये दोबारा से आपको कहाँ पे मिलेंगी, जब हम आपको क्या पढ़ाएंगे, कम्युनिकेशन सिस्टम पढ़ाएंगे।